ओम नमो भगवते रामकृष्णाय। सार्थक परिपूर्ण जीवन के लिए महत्वपूर्ण सीख स्वामी जगदात्मानंद जी महाराज जी की महान पुस्तक जीने की कला से। अध्याय एक, छोड़ो चिंता दुश्चिंता को। धन से हम स्वादिष्ट भोजन, महंगे कपड़े, आरामदायक जीवन, महंगा चिकित्सा उपचार आदि खरीद सकते हैं, लेकिन क्या मनुष्य द्वारा कमाए गए धन से जीवन की प्रत्येक समस्या का हल किया जा सकता है? आइए अब हम सुनते हैं स्वामी जगदात्मानंद जी की ही बातें। धन से सुख शांति नहीं मिलती। जीवन में सुख शांति केवल धन पर निर्भर नहीं करती। इस बात को कई उदाहरणों से प्रमाणित किया जा सकता है। समाज के एक गणमान्य व्यक्ति कई सामाजिक संस्थाओं के पदाधिकारी हैं। उन्होंने जन कल्याण के कार्य किए हैं और अपने अंचल के अनेक परिवारों को लाभ पहुंचाया है। उन्होंने एक प्रतिष्ठित परिवार में जन्म लिया था। वे एक सत्यनिष्ठ व्यक्ति हैं। उन्होंने कठोर परिश्रम से अपने परिवार की स्थिति में सुधार लाया, परंतु अभी हाल ही में एक भाई तथा चार पुत्र पुत्रियों से युक्त उनके परिवार में बंटवारा हो गया है। आज वे वयोज्येष्ठ सज्जन अपनी पत्नी, बच्चों तथा घर से दूर निवास करते हैं। वे तीव्र मानसिक तनाव तथा क्षोभ से पीड़ित हैं। आर्थिक दृष्टि से समृद्ध होने के बावजूद केवल वे ही नहीं अपितु उनके घर का हर सदस्य किसी न किसी मानसिक पीड़ा से त्रस्त है। आज पिता और उनकी संतानें मुकदमेबाजी में फंसकर अदालतों के चक्कर लगा रही हैं। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों होता है? क्या उनके भाग्य में केवल दुख भोगना ही बदा है? इन वृद्ध सज्जन का उद्धार कैसे हो? उनके मन की प्रसन्नता कैसे लौट सकती है? धन यदि सुख या शांति ना ला सके तो फिर उसकी उपयोगिता ही क्या? कानून के एक विख्यात प्राध्यापक का एक पुत्र है। आठ या नौ वर्ष की आयु में वह बालक एक दुकान से कांच का एक टुकड़ा ले आया। बच्चे की मां कहती है कि उसी दिन से उनका दुर्भाग्य शुरू हो गया। तब से लेकर पिछले छह या सात वर्षों तक उस बालक की मानसिक हालत स्वस्थ नहीं थी। कोई भी यह नहीं जान पाता कि वह तीन अल्सेशियन कुत्तों द्वारा सुरक्षित घरों में घड़ी या टेप रिकॉर्डर कैसे उठा लाता है। इससे भी विचित्र बात यह है कि उसे दूसरों के घरों के आसपास मलत्याग करने की बुरी आदत पड़ गई है। उसमें एक और भी विचित्र आदत है। वह किसी के भी घर पर का दरवाजा खटखटाता है। घर पर किसी के मौजूद होने पर वह कहने लगता है, क्षमा कीजिए, मैं यहाँ गलती से आ गया। पर घर में किसी के ना होने पर वह वहां से मनपसंद चीजें उठा लेता है। वह घरों में घुसता कैसे है? वह खिड़कियों की छड़ों को आसानी से मरोड़ डालता है। चुराई हुई चीजों का वह क्या करता है? वह उन्हें कहीं छिपा देता है। वह अपने माता-पिता के प्रति भी अपशब्दों का प्रयोग करता है। एक डायरी में वह अपने नित्य किए गए कार्यों को लिख कर रखता है।
अपनी कक्षा की एक लड़की से उसने पत्राचार भी आरंभ किया। उसे उस लड़की का विश्वास भी हासिल हो गया है। उसे सतत धूम्रपान करने की लत लग चुकी है। एक मनोचिकित्सक ने उसे सोशियोपैथ का रोगी बताया। मनोचिकित्सक ने उसके माता पिता को आश्वस्त किया कि प्रेम और धैर्यपूर्वक चिकित्सा करने पर उनका पुत्र कुछ वर्षों में ठीक हो जाएगा। कुछ काल बाद उसका व्यवहार असहन हो जाने पर उसके माता पिता ने उसे मनोचिकित्सालय में भर्ती करा दिया। वहाँ से उसने भाग निकलने का निष्फल प्रयास किया। यहाँ तक कि एक बार उसने आत्महत्या की भी चेष्टा की। आजकल वह अपने माता पिता को धमकी देकर कहता है, परीक्षा फल घोषित हो जाने दीजिए, मैं आप लोगों को मार डालूँगा। विशेषज्ञ कहते हैं कि प्रेम और स्नेह से इस बालक का उपचार होना चाहिए, परंतु यह है कितना कठिन। उस बालक की दादी कहती हैं, हा, हाय, ये दुखदाई बच्चे हमारे पूर्व जन्मों के कुकर्मों का फल हैं, ये बच्चे हमारी नियति हैं, कोई क्या कर सकता है। इस बालक के पिता युक्तिवादी हैं और वे अपने पुत्र के आरोग्य हेतु आधुनिक चिकित्सा में विश्वास रखते हैं। वे भगवान में या प्रार्थना में विश्वास नहीं करते। उसकी माँ अब भी यह निश्चित नहीं कर सकी हैं कि वह किस देवता की मनौती माने। यह बालक समूचे परिवार के लिए एक सरदर्द बन चुका है। क्या वे इस कष्ट से उबर नहीं सकते? ऐसी बात नहीं कि इस समस्या का कोई हल ही न हो। जहाँ चाह, वहाँ राह। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।